हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हिस्ट्री के एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपको बताया जाने वाला है, जो कि आपका history core 12 के वीवीआई क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि मेइजी पुनर्स्थापना के क्या कारण थे। ठीक है, पहले क्वेश्चन समझिएगा ध्यान से कि मेइजी पुनर्स्थापना के क्या कारण थे। मीन्स मेइजी को जो है ना क्यों वहां पे जो है जापान में क्यों स्थापित किया गया, क्यों जो है उसको लाया गया, ये पूछा गया। ठीक है, तो चलिए हम लोग जानते हैं कि आखिर मेइजी को वहां पे क्यों लाया गया था। अब इसके पहले मैंने आपको बताया था जापान का आधुनिकीकरण, ठीक है, जिसमें आपको बताया था कि मेइजी के आने के बाद जापान का आधुनिकीकरण होना स्टार्ट हो गया था। ठीक है, तो इसके पहले आपको ये बताते रहे कि क्यों आखिर मेइजी को वहां पे लाया गया था। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आपको मैं आपको शॉर्ट स्टोरी के जैसा आपको समझाना चाहता हूँ कि आखिर क्यों यहाँ पे मेइजी पुनर्स्थापना का जरूरत पड़ा, क्या कारण था कि यहाँ पे मेइजी पुनर्स्थापना किया गया। ठीक है, तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था दोस्तों कि जापान का दरवाज़ा खोला गया था, है ना, कि जापान का दरवाज़ा जो है पश्चिमी देशों के लिए खोल दिया गया था, मीन्स व्यापार करने के लिए खोल दिया गया था। ठीक है, और जब जापान का दरवाज़ा खोल दिया गया था व्यापार के लिए, तो क्या हुआ कि यूरोपीय जो है मतलब दूसरे पश्चिमी देश जो है यहाँ पे आकर के बसने लगे। ठीक है, और यहाँ पे अपना अधिकार करने लगे, और जब यहाँ पे अधिकार करने लगे तो यहाँ के लोगों को वो ठीक लगा नहीं। ठीक है, और उस समय जो था यहाँ पे शोगुन का अधिकार था, किसका, शोगुन का अधिकार था जापान में। तो उन लोगों ने क्या किया, शोगुन के प्रभुत्व को खत्म करके सम्राट को जो है ना देश का वास्तविक शासक बनाया। ठीक है, और सम्राट यहाँ पे कौन बना था, मेजी बना था, जिसको मेजी द ग्रेट भी कहा जाता था। ठीक है, तो इसी प्रक्रिया को जो है ना हम लोग क्या कहते हैं, मेइजी पुनर्स्थापना कहते हैं। मीन्स शोगुन को उसके पद से हटा करके सम्राट को जो है ना देश का वास्तविक शासक बनाना ही मेइजी पुनर्स्थापना के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग जानते हैं विस्तार से इसको कि क्या इसका पृष्ठभूमि है, क्या इसका कारण है, क्या इसका महत्व है। ठीक है, तो वीडियो में बने रहे अंत तक, क्योंकि ये जो है आपका बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। ठीक है, दूसरे लोग आपको कितने बड़े तरीके से बताते हैं वो मायने नहीं रखता, कौन आपको कितना इंटरेस्टिंग बताता है वो मायने रखता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग इसको ईजी लैंग्वेज में जाने का प्रयास करते हैं। देखिए आंसर जब हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे कि जापान में मेइजी पुनर्स्थापना का पृष्ठभूमि, मीन सबसे पहले हम लोग पृष्ठभूमि लिखेंगे। ठीक है, अब पृष्ठभूमि में क्या है, तो पृष्ठभूमि में थोड़ा सा कहानी के जैसा होता है। ठीक है, इसको समझना पड़ता है। ठीक है, अब आपको बस सुनना है, बस सुनना है और सुन के समझना है। ठीक है, हुआ क्या था दोस्तों कि उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में पूर्वी एशिया के दो देशों चीन और जापान में प्रवेश के लिए पश्चिमी देशों द्वारा दबाव डाला जा रहा था। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे दो देश थे, जापान और चीन। ठीक है, और यहाँ पे जो है ना पश्चिमी देशों द्वारा जो दबाव डाला जा रहा था कि मैं क्या करूंगा, आप लोगों पे क्या करूंगा, व्यापार करूंगा, आपके देश में आकर के व्यापार करूंगा। ऐसा कौन बोल रहे थे, तो पश्चिमी देश दबाव डाल रहे थे चीन और जापान पे। ठीक है, बताया जाता है कि जिस प्रकार से अफीम युद्ध ने चीन के द्वार विदेशियों के लिए खोल दिया, चीन तो ऐसा मानने के लिए तैयार नहीं था, ठीक है, लेकिन वहां पे क्या हुआ था, अफीम युद्ध हो गया था और अफीम युद्ध होने के बाद वहां पे विदेशियों का द्वार खुल गया था व्यापार के लिए, ठीक है। उसी प्रकार से क्या हुआ कि अमेरिका के घुसपैठ के कारण, अमेरिका जब यहाँ पे जापान में घुसा तो इसके कारण क्या हुआ कि जापान का दरवाजा भी जो है कानागावा की संधि के साथ जो है ना विदेशियों के लिए खुल गया, मतलब विदेशियों के व्यापार के लिए खुल गया, ठीक है। और जब जापान का दरवाजा खुल गया ना, जापान का दरवाजा जब विदेशियों के लिए व्यापार के लिए जब खुल गया तो इससे जो है ना जापान के शोगुन की जो है बड़ी बदनामी हुई, जो वहां पे क्या चलाता था, राज चलाता था, ठीक है। तो बताया जाता है उसके बाद होता है कि क्योंकि वह पश्चिमी के दबाव के सामने झुक गया था, उसका जो है बदनामी होता है, शोगुन का बदनामी होता है क्योंकि वो क्या हो चुका था, पश्चिमी देशों के दबाव के सामने जो है ना वो झुक गया था, ठीक है। इसलिए जापान में यह मांग उठने लगी कि शोगुन के प्रभुत्व को अंत किया जाए और सम्राट को जो है ना देश का वास्तविक शासक बनाया जाए, ठीक है। अब देखिए वहां पे क्या होने लगा, जापान में जो है ना कुछ मांगे उठने लगी। मांग क्या उठने लगा कि शोगुन के प्रभुत्व को, मीन्स शोगुन को जो है ना उसके पद से हटा दिया जाए, ठीक है, और सम्राट को जो है ना देश का वास्तविक शासक बनाया जाए, ठीक है। अब यहाँ पे शोगुन क्या था और सम्राट क्या है सब आपको बताया जाएगा, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा आगे बताया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखा जाता है कि इस मांग ने अंततः जोर पकड़ा और अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जापान ने एक रक्तहीन क्रांति हुई। क्या बताया जाता है दोस्तों कि ये जो मांग था ना वो अंततः क्या होता है, लास्ट में क्या होता है, जोर पकड़ने लगता है, ठीक है। और जोर पकड़ने के साथ साथ अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जो है ना जापान में एक रक्तहीन क्रांति होता है, जिससे क्या होता है वहां पे जो है शोगुन का प्रभुत्व खत्म होकर के वहां पे मेइजी पुनर्स्थापना हो जाता है, जिसी और यही क्रांति को जो हम लोग मेइजी पुनर्स्थापना के नाम से जानते हैं, ठीक है, जो इतिहास के पन्ने में दर्ज हो चुका है, ठीक है। यहाँ तक हम लोगों को पृष्ठभूमि में लिख देना दोस्तों कि क्या यहाँ पे हुआ था। अब उसके बाद दोस्तों हम लोग को आना है मेइजी पुनर्स्थापना के कारण, कि आखिर मेइजी पुनर्स्थापना जो हुआ था उसका क्या कारण था, है ना। जैसे मान लीजिए आप घर बनाता, कोई व्यक्ति घर बना रहा है, ठीक है, घर बनाता है तो क्यों बनाता आखिर, उसके घर में कोई प्रॉब्लम्स होगा, ठीक है, या तो उसके रहने का जगह नहीं होगा, सामान रखने की जगह नहीं होगा, ठीक है, तो इसलिए वो घर बनाता है, ठीक है। मान लीजिए पैसा कमाता है तो क्यों कमाता है, अपने जीवन का निर्वाह करने के लिए, है ना। तो यहाँ पे मेइजी पुनर्स्थापना किया गया था, तो क्यों किया गया था आखिर, इन लोगों को कुछ तो प्रॉब्लम होगा ना, जब लोगों को कुछ प्रॉब्लम होता है ना तभी कुछ स्थापना करते हैं, कुछ मतलब कुछ चीज करते हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो है मेइजी पुनर्स्थापना के कुछ कारण थे जो निम्नलिखित है, ठीक है। पहला कारण था कि विदेशियों के प्रति हीन भावना होना, विदेशियों के प्रति हीन भावना होना, जैसा कि मैं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जापान में जो है पश्चिमी देश के लोग जो है यहाँ पे घुस चुके थे, मीन्स विदेशी लोग जो है ना यहाँ पे व्यापार करने के लिए घुस गए थे, ठीक है। और जब जापान में विदेशी लोग घुस गए थे ना तो जापान के लोग जो है ना विदेशियों को हीन नजर से देखते थे, क्योंकि उन लोगों को पता था, जापान के लोगों को पता था, ठीक है, कि लोग क्या करेंगे कुछ दिन में जो है ना हम लोगों पे क्या कर लेंगे, कब्जा कर लेंगे, ठीक है।
इसलिए जापान के लोगों के द्वारा उन लोगों को हीन नज़र से देखा जाता था, ठीक है। देखिए पहला कारण यही है आपका कि विदेशियों के प्रति हीन भावना होना। जापान के लोग जो है ना विदेशियों को हीन भावना से देखते थे, हीन नज़र से देखते थे, है ना। बताया जाता है कि जापान के जनता विदेशियों के प्रति विरोध की भावना रखते थे, क्योंकि इन लोगों का मानना था कि विदेशी लोग जापान के लोगों का शोषण और अत्याचार कर रही है। यही कारण है कि जापान के लोग विदेशियों को हीन की नज़रों से देखते थे, जबकि जापान के शासक शोगुन द्वारा विदेशियों के साथ संपर्क बढ़ाए रखते थे, जो कि जापान के जनता नापसंद करते थे, ठीक है। मतलब देखिए उन लोगों का मानना था, जापान के जनता का मानना था कि यहाँ पे जो पश्चिमी देश के जो लोग आ रहे हैं, विदेशी जो आ रहे हैं, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, हम पे हम पे अत्याचार कर रहे हैं, ठीक है, हमारा रोजगार छीन रहे हैं, ठीक है, मीन्स हमारा शोषण कर रहे हैं, ठीक है। ये यहाँ के जनता लोग का मानना था, ठीक है। इसलिए यहाँ की जनता जो है विदेशियों को हीन नज़र से देखते थे। उसके साथ साथ जापान का जो शासक था शोगुन, वो भी क्या करता था, विदेशियों के साथ संपर्क बना करके रखता था, जो वहाँ के लोगों को ठीक लगता नहीं था कि हमारा शासक होकर के दूसरे के साथ रह रहा है, दूसरों के साथ दे रहा है, ये वहाँ के लोगों को सूट करता नहीं है, मतलब वहाँ के लोगों को पसंद आता नहीं है, ठीक है। उन लोग बताया जाता है कि चीनी सम्राट के तरह जापान के शोगुन भी किसी भी आंतरिक विद्रोह की स्थिति में विदेशियों से सहायता लेता था। अब बताया उन लोग बोलते हैं ना कि चीनी सम्राट के जैसा चीन का सम्राट करता था, वैसे भी वैसे जापान का शोगुन भी जो है ना उसी तरह से वो करने लगा, ठीक है। और जैसे चीन में वहाँ चीन चीन में विदेशियों का प्रभुत्व हो गया था, वैसे यहाँ भी क्या हो जाएगा, विदेशियों का प्रभुत्व हो जाएगा। इसलिए लोगों के मन में डर बना हुआ रहता था। जिसके बाद क्या हुआ कि जापान में जनता जो है, जापान की जनता जो है शोगुन शासन के खिलाफ जो है विरोध करने लगा। क्या करने लगा, शोगुन शासन के खिलाफ विरोध करने लगा। और क्या हुआ कि जापान में सुरक्षा और विदेशी आक्रमण को रोकने के लिए शोगुन के सत्ता को अंत करके मेजी सम्राट के शासन व्यवस्था को स्थापित करने के लिए जापान की जनता समर्थन करने लगी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि जापान के सुरक्षा के लिए और विदेशी आक्रमण को रोकने के लिए वहां के लोगों ने क्या किया, जापान के जनता ने क्या किया, शोगुन के सत्ता को अंत करके जो है ना वहां पे मेजी सम्राट के शासन व्यवस्था को लागू करने का प्रयास किया, ठीक है। तो ये इसका पहला कारण था, ठीक। अब देखिए दूसरा कारण है कि शोगुन शासन व्यवस्था से असंतोष। अब देखिए शोगुन वहां पे शासन कर रहा था जापान में, ठीक है, तो इसके खिलाफ असंतोष, तो इसके खिलाफ असंतोष कैसे फैल गया लोगों में? अब जब लोगों के मन में जो है ना असंतोष फैलता है ना, तभी वो दूसरा को कुछ बनाना चाहता है, ठीक है। तो आखिर क्यों असंतोष फैला, कुछ तो कारण रहा होगा ना। तो चलिए हम लोग जानते हैं। देखिए बताया जाता है दोस्तों कि शोगुन शासन व्यवस्था से जनता असंतुष्ट थे, क्योंकि इनके द्वारा जापान में कोई खास सुधार नहीं किया गया था। इसके अतिरिक्त शोगुन ने अमेरिका को जापान में व्यापार करने के लिए संधि किया, जिससे यहाँ के जनता ने शोगुन का विरोध किया। देखिए यहाँ की जनता जो थी, जापान की जनता जो थी, वो शोगुन के विरोध थी। क्यों थी? क्योंकि शोगुन ने क्या किया था, यहाँ की जनता को असंतुष्ट कर दिया था। शोगुन जब यहाँ पे शासक बन करके आया, ठीक है, तो शोगुन जापान के लिए कोई भी कार्य नहीं किया, यहाँ पे कोई भी सुधार नहीं किया, ठीक है। उसके साथ साथ शोगुन ने क्या किया, अमेरिका को जो है जापान में व्यापार करने के लिए क्या कर दिया, छूट दे दिया, ठीक है। उसके साथ एक संधि किया, जिसके कारण जो है यहाँ की जनता जो है शोगुन से नफरत करने लगी और शोगुन का विरोध करने लगी, ठीक है।
आगे बताया जाता है कि जापान के जनता का यह कहना था कि विदेशियों को जापान में व्यापार करने की छूट नहीं देनी चाहिए, ठीक है। जापान का जाना जनता का जो था यही कहना था ना कि विदेशियों को जो है जापान में व्यापार करने का छूट नहीं देना चाहिए था, ठीक है। इसके बावजूद भी शोगुन सरकार द्वारा अमेरिका से संधि किया जाता है, जिसके बाद कई देशों का जापान में व्यापार के साथ दरवाजा खुल गया, ठीक है। जिसके बावजूद भी क्या होता है कि शोगुन जो है ना क्या करता है, अमेरिका के साथ संधि करता है, और जिसके बाद क्या होता है कि जापान जो है ना विदेशियों के लिए, विदेशियों के व्यापार के लिए जो है ना ये खुल जाता है हमेशा के लिए, है ना। उसके बाद बताया जाता है कि उसके साथ साथ शोगुन अपने शासन व्यवस्था को स्थापित रखने के लिए षड्यंत्र भी रचता है ताकि जापान में उसकी सत्ता कायम रहे, ठीक है। और शोगुन क्या करता है, अपने अपनी जो शासन व्यवस्था को स्थापित रखने के लिए कई षड्यंत्र भी रचता है, ठीक है, ताकि उसका जो सत्ता जो है वो कायम रहे, ठीक है। शोगुन की इजाजत के बिना किसी भी सामंत को किले बनाने, उसकी मरम्मत करने, लड़ाकू जहाज बनाने, सिक्के ढालने इत्यादि के अधिकार नहीं थे। उसके साथ देखिए शोगुन ने यहाँ पे बहुत सारे कार्य किए थे, मतलब कार्य तो कुछ नहीं किया था, ठीक है, बस यहाँ पे रोक लगा करके रखा था, क्या, ताकि इसलिए ना ताकि हमको जो है कोई हटा ना पाए जल्दी से, ठीक है। शोगुन ने क्या किया था, बताया था कि मेरे इजाजत के बिना कोई सामंत जो है किला नहीं बना सकता है, उसका मरम्मत नहीं कर सकता, लड़ाकू जहाज नहीं बना सकता, सिक्का नहीं बना सकता है, ठीक है। उसके अतिरिक्त किसानों की भूमि पर जो टैक्स दो था वो भी बढ़ा दिया था वो, कौन, शोगुन, ठीक है। जिसके कारण क्या हुआ था कि किसान जो है ना वो कर्ज में डूबते चले गए थे, ठीक है। और जब कर्ज में डूबते चले जाएंगे किसान तो किसान आपसे नाराज तो होंगे ही, ठीक है। और यहाँ पे क्या हुआ कि किसान जो है शोगुन से नाराज हो गए, ठीक है। और यही कारण था कि जापान के किसानों ने भी यही चाहने लगे कि शोगुन शासन व्यवस्था का अंत हो और जापान में जो है ना मेजी सम्राट के शासन व्यवस्था स्थापित हो। ये कौन चाहने लगे, यहाँ के किसान वर्ग भी चाहने लगे, ठीक है। जब यहाँ पे सब लोग चाहने लगे तो क्या हो जाएगा, आगे जाकर के मेजी स्थापना हो ही जाएगा, ठीक है। अब देखिए तीसरा जो कारण है आपका शोगुन अंत का, शोगुन वंश का अंत, ठीक है। तीसरा कारण में क्या होता है कि यहाँ पे जो है ना शोगुन वंश का जो है ना अंत हो जाता है, मीन शोगुन का जो है ना अंत हो जाता है, ठीक है। क्योंकि इसके पहले पॉइंट में हम लोगों ने देखा था कि शोगुन के खिलाफ जो है लोग जो है ना चाहने लगे थे कि शोगुन जो है यहाँ से हट जाए, ठीक है। उसके साथ किसान भी चाहने लगा था कि यहाँ से शोगुन क्या हो जाए, हट जाए, ठीक है। बताया जाता है दोस्तों कि जापान में जो शक्तिशाली सम्राट होता था वो शोगुन का उपाधि धारण करता था। अब आपको पता चलेगा ना कि शोगुन किसको कहते हैं, ठीक है। देखिए बताया जाता है कि जापान में जो शक्तिशाली सम्राट होता था, ठीक है, वही शोगुन का उपाधि धारण करता था, ठीक है, जिसका अर्थ होता था विदेशियों का दमन करने वाला या तो अत्याचार करता था उसका अंत करने वाला, ठीक है। अगर शोगुन की बात करें तो शोगुन का मतलब होता था कि जो विदेशियों का दमन करे, ठीक है, उसको हटा दे, ठीक है, या तो जो अत्याचार करता है उसका अंत करे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जस्ट उल्टा उल्टा ही हो रहा था, ठीक है। उल्टा क्या हो रहा था कि जापान में जो सबसे शक्तिशाली परिवार होता था ना, उन्हें शोगुन की सत्ता सौंपी जाती थी। मतलब यहाँ पे ये नहीं देखा जाता था कि कौन योग्य है, है ना, जो सबसे शक्तिशाली परिवार होता था उसको शोगुन की सत्ता प्राप्त किया जाता था, ठीक है।
उसकी राजधानी की अगर बात करें तो एडो में थी। कहाँ पे? उसकी राजधानी एडो में थी। शोगुन को ही राष्ट्र की एकता का प्रतीक माना जाता था और शोगुन को जो है ना राष्ट्र की एकता का क्या माना जाता था? प्रतीक माना जाता था। राज्य के प्रशासनिक कार्य को पूरी ज़िम्मेदारी शोगुन पर थी और राष्ट्र का जितना भी ज़िम्मेदारी था प्रशासनिक कार्य का, ठीक है, वो किस पे था? शोगुन पर ही था, ठीक है। वह युद्ध कराने, संधि कराने, सैन्य भर्ती कराने, अधिकारियों को नियुक्त कराने, कर वसूलने तथा लगाने तथा दंड का अधिकार सिर्फ़ शोगुन का ही होता था। मतलब अगर बात करें शोगुन के अधिकार का, ठीक है, तो शोगुन का क्या क्या अधिकार था? तो वह युद्ध करवा सकता था, संधि करवा सकता था, सेना भर्ती करवा सकता था, अधिकारियों का नियुक्ति कर सकता था, ठीक है, कर वसूल सकता था, दंड दे सकता था, ये सब सारे सारे अधिकार किसको थे? शोगुन को प्राप्त थे, ठीक है। बताया जाता है कि जापान में शोगुन का शासन व्यवस्था होने पर, होने के बावजूद भी किसी भी क्षेत्र में जो है ना कोई खास सुधार नहीं कर पाया था। मतलब जापान में जो शोगुन का वहाँ पे अधिकार था, शासन व्यवस्था था, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है ना शोगुन जो है जापान में कुछ कर पाता नहीं है, मतलब कोई खास सुधार नहीं कर पाता, ठीक है, जिसके कारण यहाँ के जनता के मन में जो है ना शोगुन शासन के खिलाफ क्या हो जाता है, असंतुष्टि फैलने लगती है, ठीक है। और यही कारण है कि जापान में पुनर्स्थापना हुआ, ठीक है, और शोगुन शासन व्यवस्था का अंत हुआ, इसके स्थान पर मेजी शासन व्यवस्था स्थापित हुआ। किसके स्थान पे? शोगुन शासन के स्थान पे जो है ना मेजी शासन व्यवस्था स्थापित हुआ। इस प्रकार से क्या हुआ कि अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में शोगुन के शासन व्यवस्था का अंत हो गया और जापान में सम्राट मेजी का पुनर्स्थापना हुआ, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक हम लोग को समझ में आ गया कि क्या हुआ कि शोगुन के खिलाफ लोग भड़क उठे थे, ठीक है, कि शोगुन को चाह नहीं रहे थे लोग, क्योंकि शोगुन क्या कर रहा था, उनके विरुद्ध ही कार्य कर रहा था, जो जनता नहीं चाह रही थी वही कार्य वो शोगुन कर रहा था, जिसके कारण क्या हुआ अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जो है ना शोगुन का कार्यकाल खत्म हो गया और जापान में जो है सम्राट मेजी का पुनर्स्थापना हुआ, मतलब सम्राट मेजी को जो है ना वहां पे स्थापित किया गया, ठीक है। अब देखिए अब हम लोग जानते हैं ना कि जापान में मेजी पुनर्स्थापना जो हुआ था उसका क्या क्या महत्व था, ठीक है, कुछ तो महत्व रहा होगा ना, उसका क्या महत्व होता है, ठीक है। तो बताया जाता है कि जापान में, जापान के इतिहास में मेजी पुनर्स्थापना का अत्यधिक महत्व है, ठीक है। क्यों महत्व है? क्योंकि बताया जाता है कि जापान में ढाई सौ साल से चलते आ रहे शोगुन व्यवस्था का अंत करके सम्राट के पद की पुनर्स्थापना किया गया, जो आसान कार्य नहीं था। मतलब यहाँ पे जो है ना शोगुन व्यवस्था का जो अंत हुआ था, ठीक है, वो यहाँ के लिए बहुत बड़ा कार्य था, क्योंकि ये जो था ना ढाई सौ साल से चला आ रहा था, ठीक है, और इसको अंत किया गया, ठीक है। देखिए दूसरा पॉइंट बताया जाता है कि जापान में मेजी पुनर्स्थापना से सम्राट की सामंतवादी व्यवस्था का अंत हो गया और अब राष्ट्र में जो है ना सभी को समान अवसर प्राप्त होने लगे, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने देखा था इसके पहले कि जापान में जो है जब शोगुन का व्यवस्था था ना, ठीक है, तो वहाँ पे जो सबसे शक्तिशाली परिवार होता था ना उसको शोगुन का उपाधि दिया जाता था, ठीक है। लेकिन जब यहाँ पे मेजी का पुनर्स्थापना हुआ, ठीक है, उसके बाद ये सब सब कुछ क्या हो गया, हट गया। और यहाँ पे जो है ना अब जो है ना सभी राष्ट्रों को जो है ना सभी राष्ट्र के सभी लोगों को जो है समान अवसर प्राप्त होने लगे, ठीक है। फिर आगे बताया जाता है कि मेजी के बारे में यह कहा जाता है कि वह मात्र पंद्रह साल की आयु में सम्राट बना था। मेजी के बारे में यह बताया जाता है कि वो जो था ना मात्र पंद्रह साल के वर्ष में जो है ना आयु में जो है ना क्या बनता है, सम्राट बनता है। इनका विचार ही जापान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाया। इनका जो विचार जो था वो जापान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या दिलाया, पहचान दिलाया, ठीक है।
Meiji punrsthapna ke karan ही जापान में विदेशियों का अंत हुआ। उसके साथ साथ ये भी कहा जाता है कि जब जब से यहाँ पे मेजी का पुनर्स्थापना हुआ उसके बाद से जापान में विदेशियों का क्या हो गया, अंत हो गया, ठीक है। मेजी मेजी जापान का सम्राट बनने के बाद सभी क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधार किया, जैसे कि सैन्य व्यवस्था में सुधार, आर्थिक क्षेत्र में सुधार, मतलब हर एक क्षेत्र में वो सुधार किया, जिसके कारण क्या हुआ कि जापान का जो है ना औद्योगिकरण, आधुनिकीकरण जो है ना तेजी से बढ़ने लगा, ठीक है। उसके साथ साथ देखिए, इसके अतिरिक्त जापान में शिक्षा संस्थान और संसद की स्थापना किया गया। इसमें जो कमियां थी उन सबकी कमियों को दूर किया गया, ठीक है। ये कौन किया, तो सारा कौन किया, मेजी ने किया था, ठीक है। बताया जाता है कि पुनर्स्थापना से जापान को काफ़ी लाभ हुआ, क्योंकि इसके पहले जापान में सामंतीवादी व्यवस्था था जहां आम जनता को कोई भूमिका नहीं होता था, परंतु मेजी सम्राट की पुनर्स्थापना के बाद सभी नागरिक नागरिकों को समान अधिकार व अवसर दिया गया, ठीक है। जैसा कि पहले जो व्यवस्था था वो व्यवस्था को हटा करके यहाँ पे मतलब मेजी के शासक बनने के बाद यहाँ पे हर एक व्यक्ति को जो है ना समान अवसर दिया गया था, ठीक है। इस प्रकार से जापान के पुनर्स्थापना से मेजी का अधिकार पूरे जापान पर प्राप्त हो गया, जिसके बाद जापान में नई उद्योगों का बढ़ावा मिला, कई बड़े कारखाने की स्थापना हुआ, सभी नागरिक के लिए सैन्य सेवा अनिवार्य कर दिया गया, सैनिकों को बेहतर प्रशिक्षण दिया गया, नियमित वेतन दिया गया, उसके साथ साथ आधुनिक किस्म के हथियार सैनिकों को प्रदान किया गया, ठीक है। ये सारे कार्य जो है मेजी के आने के बाद ही किया गया, जिसके बाद जो है ना जापान का आधुनिकीकरण जो है ना बड़ा तेजी से होने लगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट में जो है बताया जाता है कि सम्राट मेजी को जो है ना मेजी द ग्रेट का उपाधि दिया गया। सम्राट मेजी को जो है क्या दिया गया, मेजी द ग्रेट का उपाधि दिया गया, जिसके बाद इसने एक नारा दिया। मेजी ने क्या किया, एक नारा दिया था कि देश को धनवान बनाओ और सैनिकों को बलवान बनाओ, ठीक है। ये मेजी ने नारा दिया था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये जो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, और इससे रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन है ना आपको, ठीक है, सारे के सारे क्वेश्चन करवा दिए गए, core eleven, core twelve, D S C one, D S C two, ठीक है। अगर आप लोग उसको नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग सारे वीडियोस को आराम से करके देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।